बिना टाइम विस्ट करें आपको बताता हूँ मिठी से कनेजी के सुन्दर सी मूर्थी बनाने के लिए 10 पॉल्स मिठी के बना लीजिए बॉल्स का साइज ऐसा रहेगा जैसे वीडियो में बिखाया जा रहा है इस बड़ी बॉल्स से उनका पेट बनेगा और ये दो चोटे से बॉल्स उनसे बेस और एक हैड के लिए यूज़ होगा इस दो चोटे बॉल्स लेक्स और हैंड्स के लिए हो जाएंगे ये हो जाएगी सून्द और ये कान अब मुर्ती बनाना चुडू करते हैं बेस वाले अब पहर और हाथ वाले बॉल्स को सिलेंडर शेप में कर लेंगे हाथ जो है पैरों से थोड़े पतली रहेंगे हैं फिर हाथ वाली स्टिक्स को ऐसे वीचिप में कर लें पैरों को छोड़ से ऐसा कर दें पर उन्हें कुछ इस तरह सेट करें फिर सर को पेट के उपर जमा कर मिट्टी को पीचे से ऐसे सैट करें पर किसी बॉल को पोन शेप में करने के पाद देंगे डिगी स्टून बनाएं फिर दो बॉल्स का यूज करके ऐसे उनके कान बनाएं मिट्टी की दो छोटी बिंदी बनाकर उनसे करेंजी की आंके बना लीजी और उनको पूरा कर दीजी उन्हें इस तरीके से जन्रू करनाएं और दान भी बना लें अब अब अगर उनकी सुन्दरत और बढ़ानी है तो ऐसे अब अब अगर उनकी सुन्दरत और बढ़ानी है तो ऐसे दिलक बनाकर उनकी पगड़ी यमको भी बहना सकते हैं अब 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 उम्मीद है यह तरीका आपको सरल लगाओगा और आप भी इसको घर पर ट्राइ करेंगे जय गणेश जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब परना ना भूले